हेलो फ्रेंड्स तो आज हम देखेंगे एक और अमेजिंग एनिमेटिड मूवी एपिक उम्मीद करती हूँ आपको ये पसंद आईगी तो शुरू करने से पहले प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें मूवी शुरू होती है एक जंगल के सीन से जहां हम एक बोंबा नाम के साइंटिस को देखते हैं ऐसा लगता है जैसे वो कुछ ठून रहा है क्योंकि उसने सारे जंगल में जगा जगा कैमरास लगाए हुए हैं तब ही उसी अपने मोशन सेंसर कैमरा से एक सिगनल मिलता है वो से सीन शिफ्ट होकर उपर आता है जाम उन कवों पर कुछ बक्स को बैठा हुआ देखते हैं वो एक बहुत ही छोटे साइस के लड़के नोड को मारने की कोशिश कर रहे हैं नोड उन से अपनी जान बचाता हुआ भागता है और तब ही वहाँ उसे बचाने के लिए उसके ह जैसे कहीं और छोटे इंसान भी आ जाते हैं उनकी बातों से पता चलता है कि ये लीफ मैं नाम की प्रजाती हैं जो सालों से उस जंगल में छुपकर रह रही है और बोंबा भी शैद काफी टाइम से इने ही डूनने के लिए रिसर्च कर रहा है आगे हम एक लड़की को दे है कि तब ही फिर से उसके लगाए हुए कैमरा से एक्टिवेट हो जाते हैं और बोंबा स्क्रीन पर देखता है कि बर्ट पे कोई बैठा हुआ है एम के उदास हो जाती है कि अभी भी उसके पीता के पास उसके लिए टाइम नहीं है आगे हम उन लीफ मैंस को अपने इलाके हरा बरा रहता है यहां पता चलता है कि तारा आज अपना एक वारिस चुनने वाली है और एक कली को चुन कर उसमें अपनी सारी शक्ति समा देगी वो बताती है कि ये दिन सो सालों में एक ही बार आता है और उन्हें हर हाल में आज ये सेरिमनी पूरी करनी होगी यहां हम ये मेंडरेक और उसके बेटे दागदा का सपना है कि वो लीफ मैंस के इलाके को भी अपने में मिला ले और उसे भी बरबाद कर सके मेंडरेक प्लैन करता है कि वो क्वीन तारा को मार कर उसकी सारी शक्तियां हासिल कर लेगा ताकि वो पूरे जंगल को बरबाद कर दे आगे नोट मून हेवन आता है और हमें पता लगता है कि रोनिन ने उसके पिता से वादा किया था कि वो हमेशा उसकी रक्षा करेगा लेकिन नोट को ये बिलकुल पसंद नहीं होता और वो सोलजर की नोकरी छोड़ कर मून हेवन से चला जाता है इधर लीफ मैं तारा को हम है लेकिन उसे यकीन दिलाने के लिए बॉम्बा अपने आईपोड पर कुछ आवाजे सुनाता है एम के सोच में पढ़ जाती है क्योंकि ये इंसानों की नहीं बलकि कुछ बैट्स की आवाजे हैं बॉम्बा उसे बताता है कि कैसे ये छोटे लोग मक्यों के जैसे बहु के उदास हो जाती है और अपने पिता से नाराज होकर वहाँ से जाने लगती है बॉम्बा के लिए एक मैसिच छोड़ कर वो जैसे ही घर से बाहर निकलती है उनका डोगी ओजी जंगल की तरफ भाग जाता है उसे वापस लाने के लिए एम के भी उसके पीछे पीछे जंग सड़ते हुए देखता है और समझ जाता है कि बोगन्स यहां आच चुके हैं वो एक पेट पर तीर चलाता है और उसमें छुपा हुआ बोगन्स हमला कर देते हैं और क्वीन कली के साथ किसी तरह उनसे बचकर जंगल में भाग जाती है थोड़ा आगे आने पर एक बोगन उ के पीछे लग जाते हैं और रोनी ने एक तीर से दागदा को मार डालता है लेकिन मैंडरेक का एक तीर क्वीन को घायल कर देता है जिससे वो नीचे गिर जाती है इधर ओजी को ढूंडते हुए एमके को एक चमकती हुई चीज नीचे गिरती दिखती है और वो उसके पास क्वीन उस कली में अपनी पावर्स ट्रांसफर करके एमके के हाथों में दे देती है और देखते ही देखते उसका साइज भी छोटा हो जाता है वो बाग कर क्वीन के पास आती है जो उसे बताती है कि ये कली इस जंगल की जान है और उसे इसे लेकर एक जादूगर नीम के पास जाना होगा ताभी रोनिन और बाकी लीफ में वहां आते हैं और क्वीन उसकी बाहों में अपना दम तोड़ देती है यहां एमके को एक बड़े साइस की मदुमक्खी दिखती है वो समझ जाती है कि जो उसके पिता बताते थे वो सब सच था ताभी वहां मब और जाते हैं उदर हम नोट को देखते हैं जो अपने ही जैसे लोगों के साथ एक बड़ रेस में हिस्सा ले रहा है जल्दी ही वो रेस जीज जाता है लेकिन एक बूफो नाम का गैंक्स्टर मैंडक उसे पकड़ लेता है पता चलता है कि नोट ने उससे ये रेस हारने के जानी होगी यहीं नोट पहली बार एमके को देखता है और वो लोग जाने की तयारी करते हैं लेकिन बूफो छुपकर उनकी सारी बाते सुन लेता है उदर घर वापस आकर बोंबा को एमके का मैसेज मिलता है और उसे लगता है कि वो यहां से चली गई है इधर वो सब नोट और एमके एक होल में गिर जाते हैं जहां एक चूहा एमके पर हमला करता है एमके नोटिस करती है कि वो भी उची छलांग लगा सकती है लेकिन एक पेट से टकरा कर पहोश हो जाती है नोट उसे बचाने आता है लेकिन चूहे का सामना नहीं कर पाता तब ही रोनिन वह यहां आकर उन दोनों को बचा लेता है, क्वीन के मरने के बाद मैंडरेक फिर से जंगल को तभा करने लगता है, और उस कली को ढूड़ने में लग जाता है, वो बूफो को बुलवाता है, और उसे टरा कर उससे रोनिन का प्लैन पता करता है, रोनिन सब को लेके जादू कर नीम तक पहुंच जाता है, और वो देखता है कि वहाँ भीड लगी हुई है, यहां पता चलता है कि जंगल में हो रही तबाई को रोकने के लिए वो सब यहां आए हैं, जल्दी वो नीम से मिलते हैं, जिसे अभी अभी क्वीन की मोत के बारे में पता चला है, वो असल में एक रिकोर्ट कीपर है, जो जंगल में घटी हर घटना का रिकोर्ट रखता है, वो उन्हें बताता है कि इस कली को फुल मून में खिलना होगा, तब ही यह जंगल बच पाएगा, एमके उससे अपने बारे में पूछती है, और वो उसे उसकी पुरानी मेमरी दिखाता है, वहाँ उसे पता चलता है कि जैसे ही वो कली खिलेगी, उसे भी उसका पुराना रूप वापस मिल जाएगा, रोनिन नोट को कली का ध्यान रखने को कहकर, नीम के साथ अपने लोगों तक मैसिट पहुंचाने जाता है, लेकिन नोट एक पर फिर उसकी बात पर ध्यान नहीं देता, और एमके को हीरन की सवारी कराने ले जाता है, जहां हम देखते हैं कि वो दोने एक दूसरे को पसंद करने लगे हैं, इदर मैंडरेक जिसे कली की लोकेशन पता चल गई थी नीम के वहां आता है, मब और ग्रब उसे रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो कली के साथ उन दोनों को भी ले जाता है, और रोनिन कोशिश करने पर भी उसे नहीं रोक पाता, मैंडरेक मब और ग्रब को बताता है कि उसका प्लैन कली को अंधेरे में खिलाने का है, जो उसका असर पलट कर सारे जंगल को बरबाद कर देगी, रोनिन को नोट पर बहुत गुस्सा आता है कि वो एक काम भी ठीक से नहीं कर पाया, वो अकेला ही बोगंस के इलाके में जाना चाता है, लेकिन एमके सब को एक साथ चलने को कहती है, तब ही निम बताता है कि जल्दी ही फुल मून होने वाला है, और अगर टाइम निकल गया तो सब कुछ खतम हो जाएगा, एमके सब को लेकर अपने पीता के घर चलने को कहती है, ताकि वो वहाँ से कुछ मदद ले सके, बोंबा के घर उन्हें लीफ मैन और बोगंस की कुछ चीज़े मिलती हैं, जो लडाई में उनकी मदद करेंगी, यहाँ एमके को पता चलता है कि रोनी और उसके लोग जान बूचकर अपने कुछ निशानियां गलत जगा चोड़ते थे, ताकि बोंबा उनके ठिकाने से दूर रहे, वो उसका मजाक उडाते हैं, और तब एमके बताती है कि वो उसके पिता है, यह सुनकर नोड हैरान हो जाता है, क्यूंकि उसे लगता था कि एमके उन में से ही एक है, लेकिन रोनीन उसे सारी कहानी बताता है, तब ही वहाँ ओजी आता है, और उन्हें पकड़ने की कोशिश करता है, वो लोग उससे बचकर भागते हैं, और शोड सुनकर जैसे ही बोंबा पलटता है, उसे ये तीनों दिख जाते हैं, रोनीन किसी तरह एक परदे की रसी से, उन सब को बचाने की कोशिश करता है, लेकिन बोंबा एक वैक्यूम क्लीनर से एमके को पकड़ लेता है, खुछ जैसे ही उसे पास से देखता है, उसमें उसे एमके दिखाई देती है, और ये देखकर वो बेहोश हो जाता है, एमके बाहर आती है, और नोट जल्दी से उसे यहां से चलने को कहता है, लेकिन वो जाने से पहले जंगल की मैपर मून हैवेन की सही लोकेशन मार्क कर देती है आगे वो लोग बोगंस के जैसे कवच पहन कर उनके इलाके में आते हैं रोनीन एक प्लैन बनाता है और बोगंस को अपने पीछे लगा कर उन दोनों को कली और स्नेल्स को बचाने को कहता है वो दोनों स्नेल्स को ढूंड लेते हैं और छुपकर वहाँ से निकलने की कोशिश करते हैं रोनीन का सामना मैंडरेक से होता है और वापस में लडने लगते हैं तबी मैंडरेक नोड और एमके को देख लेता है और अपने सातियों को उने पकड़ने को कहता है रोनीन अकेला ही उन सब से बिढ़ जाता है और नोड और एमके को कली लेकर वहाँ से जाने को कहता है ना च चलता है कि मेंडरेक अपने बैट्स की मदद से मून की लाइट को रोक रहा है नोड और बाके लीफ मैन बैट्स को हटाने उनके पीछे जाते हैं और इधर एमके को एक आईडिया आता है वो तुरंत वहाँ से निकल कर अपने पिता के कैमरों के पास जाती है ताकि उनसे मांग सके इधर बॉंबा को लगने लगता है कि शायद वो गलत था और कोई छोटे इनसान यहां नहीं रहते वो अपने सभी कैमरास को बंद कर देता है लेकिन तब ही उसकी नजर मैप पे लगे पिन पर पढ़ती है वो समझ चाता है कि ये कोई सपना नहीं बलकि उसने सच में MK को ही देखा था वो भाग कर उस लोकेशन की तरफ जाता है जहां रास्ते में उसे MK मिलती है जो उसे अपने साथ चलने को बोलती है इधर मैंडरेक मून हैवन पहुंच जाता है जहां वो कली अंधेरे में खिल रही है इससे पहले कि वो उसे चूप आए वहां रोनी न आने लगते हैं बैट्स की हटते ही मून की रोशनी कली पर पड़ती है और तभी नोड और रोनीन मिलकर मैंडरेक को बाहर दकेलते हैं वो उड़ता हुआ एक पेट से ठीक हो रहा था और हमेशा के लिए उसमें कैद हो जाता है कली के खिलते ही जंगल एक बार फिर हरा भरा होने लगता है और हम देखते हैं कि क्वीन तारा ने उसी लड़की को अपना वारिस चुन लिया है जिसने उसकी जान बचाई थी नई क्वीन अपने पावर से एमके को वापस भेजने लगती है और एमके नोड से अलविदा लेती है वो दोबार अपने साइज में वापस आ जाती है और अपने पिता से मिलती है बोंबा भी अपनी गलती समझ चुका था और वो एमके को जादा से जादा वक्त देने का वादा करता है एंड सीन में हम देखते हैं कि नोड कैमरास के दूरू एमके से बात करता है और वो अपने पिता को लेकर उनसे मिलने चल और इसी के साथ हमारी मूवी खतम हो जाती है तो दोस्तो अगर आप कोई मूवी पसंद आई हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू